राम राम जी सारे ना, होपफुली सारे ठीक ठाक होंगे। तो आज की वीडियो में बात करेंगे mdu के mercy chance के फॉर्म्स के बारे में, यानी कि आपके फॉर्म कब से भरे जाएंगे, एग्जाम्स कब से होंगे, फीस कितनी होगी, रिजल्ट कब आएगा, इन चीज़ों के बारे में। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना और जो भी चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो भाई mdu के जो mercy chance के फॉर्म है वो आपके ना पहले दो हज़ार बाईस में निकले थे, उसके बाद नहीं निकले थे तेईस में, उसके बाद चौबीस में निकले, एक साल का गैप देके। तो ये किसके लिए फॉर्म होते हैं, कौन इनको भर सकता है, कब से फॉर्म भरे जाएंगे, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि mercy chance होता क्या है। देखो, जैसे कि आपका कोई भी कोर्स मान लो कि आपका तीन साल का कोर्स है, ठीक है। अब तीन साल का कोर्स में आपको मान लो दो हज़ार बीस में आपने एडमिशन लिया था तो दो हज़ार तेईस में आपका जो कोर्स है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है कि तीन साल में आपकी रीअपीयर रह जाती है। तो आपको क्या होता है कि अगर आपका तीन साल का कोर्स है तो आपको तीन साल एक्स्ट्रा मिलते हैं, यानी कि फिर आपको जो रीअपीयर कर, क्लियर करने के जो चांस है, नॉर्मल चांस, वो आपको दो हज़ार छब्बीस तक मिलेंगे। लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनकी री दो हज़ार छब्बीस तक भी नहीं क्लियर होती, ठीक है। तो फिर उनको क्या होता है कि उनको मिलता है फिर आपका mercy chance. mercy chance ये चीज़ होती है, आपको समझ में आ गया होगा। तीन साल अगर आपकी डिग्री दो साल की, ठीक है, दो साल की डिग्री है तो आपको दो साल का और टाइम मिलेगा, तो टोटल आप चार साल में अपनी रीअपीयर वगैरह क्लियर कर सकते हो। अगर आपका चार साल में भी रीअपीयर क्लियर नहीं होता है तो फिर आपको mercy chance के थ्रू आपका जो फॉर्म भर के अपना रीअपीयर का पेपर है वो देना होता है। अब बात करते हैं कि आपके जो फॉर्म का नोटिस आया इसमें क्या क्या चीज़ें मेंशन है। तो सबसे पहला जो आपका पॉइंट दिखा रखा है, इसमें दिखा रखा है कि आपका जो है दो हज़ार एक के बाद जो भी स्टूडेंट है एडमिशन लिया था दो हज़ार एक के बाद, उनका रीअपीयर रहता है कहीं भी, ठीक है। तो उनको क्या है कि अभी आपका पेपर देने के लिए आप फॉर्म भर सकते हो, mercy chance के लिए एलिजिबल हो, ठीक है, एलिजिबल हो आप दो हज़ार एक के बाद वाले। अगर दो हज़ार एक से पहले वाला है कोई, अगर उसको भी आपका mercy chance का चाहिए, ठीक है, दो हज़ार एक से पहले एडमिशन लिया था उन्होंने, तो वो अपना भाई एक बार ना अपनी जो एग्जामिनेशन ब्रांच है उसमें जाके बात कर सकते, ठीक है। उसके बाद बता देते हैं कि जो आपके mercy chance के जो एग्जाम होते हैं ना, वो आपके ऑफलाइन मोड में करवाए जाते हैं और वो भी आपके mdu कैंपस के अंदर होंगे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, किसी कॉलेज में पेपर नहीं होंगे, mdu कैंपस में होंगे, चाहे किसी कॉलेज का स्टूडेंट हो, ओके। इसके बाद बात करते हैं कि आपके जो पेपर है वो कब होंगे। आपके जो पेपर है वो आपके जून और जुलाई में करवाए जाएंगे, यानी कि जून के लास्ट में भी करवा सकते हैं, जू, जुलाई के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक भी करवा सकते हैं, ओके। अब बात करते हैं कि इनकी जो आपकी फ़ीस है इसके बारे में, और इसके साथ साथ ही फिर बात करेंगे कि आगे क्या क्या रूल रेगुलेशन दे रखे, ठीक है। तो इसकी जो फीस है, चाहे वो B A, B S C, B com, regular और डिस्टेंस हो, कोई भी मोड हो, ठीक है, O T M I L हो, शास्त्री कोर्स हो, M A, M S C, M com, regular distance mode के हो, इनकी आपकी अगर, अगर आप पहली बार mercy chance दे रहे हो तो आपकी फीस लगी बारह हज़ार रुपये पर सेमेस्टर। सेमेस्टर में चाहे एक सब्जेक्ट में रहे हो, दो में हो, तीन में हो, चार में हो, कितने में भी हो, आपको बारह हज़ार लगेगी। अगर आप सेकंड टाइम फॉर्म भर रहे हो तो आपको पंद्रह हज़ार लगेगी। अगर दो से ज़्यादा बार फॉर्म भर रहे हो तो आपको अट्ठारह हज़ार रुपये एक सेमेस्टर की फीस आपकी लगेगी, ठीक है।
नॉर्मल चांस की फीस आपकी एक हज़ार ग्यारह सौ बारह सौ होती है, लेकिन यहाँ पे आपको mercy chance की होती है, ठीक है। उसके बाद आपका एमबीए का लगा लो, एमबीए टू ईयर का कोर्स है, फाइव ईयर का रेगुलर का, ठीक है। M B N I M L L B three year, L L B five year का है, ठीक है। एल एल एम है, बी लिब, एम लिब, ये सारे जो भी कोर्स है, एम एस सी है आपका, ठीक है, कंप्यूटर साइंस से डिस्टेंस मोड हो या रेगुलर से हो, या फिर आपका एम सी हो, बी जे एम सी और एम जे एम सी, यानी कि ये आपके जो भी है मास कम्युनिकेशन के कोर्स और लॉ के कोर्स है, इनमें आपकी जो पहली बार अगर आप mercy chance दोगे तो सत्रह हज़ार रुपये फीस है, दूसरी बार दोगे तो इक्कीस हज़ार रुपये, तीसरी बार दोगे तो चौबीस हज़ार रुपये आपकी फीस रहने वाली। इसी के साथ साथ बी फार्मेसी एनुअल या सेमेस्टर स्कीम हो, एम फार्मेसी हो, बी बी हो, बी सी हो, रेगुलर डिस्टेंस हो, इनकी पहली बार फीस आपकी सत्रह हज़ार रुपये, दोबारा से आप mercy chance दे रहे हो तो इक्कीस हज़ार रुपये और तीसरी बार दे रहे हो तो आपको चौबीस हज़ार रुपये फीस देनी पड़ेगी। इसके बाद बात कर लेते आगे की आपके बीटेक वालों की। बीटेक का भी सेम रहने वाला है, BTech, M tech, B architecture, M architecture, B planning है, उसके साथ साथ एम प्लानिंग है, बी एच एम है या फिर एम एच एम है, बी टी एम है या फिर एम टी एम यानी कि होटल मैनेजमेंट के कोर्स है, इनमें भी आपका सेम पोर्शन रहने वाला है, ठीक है। आप ये नोट कर सकते हो आपके कोर्स के हिसाब से। और इसके बाद आपका बी एड या फिर एम एड है, इसमें आपको रेगुलर कोर्स है, इसमें भी आपकी सेम फीस रहने वाली सत्रह हज़ार, इक्कीस हज़ार और चौबीस हज़ार, ठीक है। उसके बाद एम फिल की फीस है वो आपकी रहने वाली है, पहली बार अप्लाई कर रहे हो तो बारह हज़ार रुपये है, दूसरी बार अप्लाई कर रहे हो तो पंद्रह हज़ार, तीसरी बार या उससे ज़्यादा बार अप्लाई कर रहे हो तो अठारह हज़ार रुपये पर सेमेस्टर है। इसके बाद C P E D, B P E D, M P E D में आपकी सत्रह हज़ार रुपये फीस रहनी है पहली बार की, दूसरी की इक्कीस और तीसरी की आपकी चौबीस। और ऑल डिप्लोमा कोर्सेज की आपकी जो फीस रहने वाली है वो है आपकी पहले रहेगी पहली बार की बारह हज़ार रुपये, दूसरी बार की आपकी पंद्रह हज़ार और तीसरी बार आपकी अठारह हज़ार रुपये, ठीक है। ये हो गया फीस का पोर्शन। अब आगे की बात करते हैं कि आपकी जो फीस है वो आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन फिल किया जाएगा, वो कहाँ पे फिल किया जाएगा, आपका mdu स्टूडेंट पोर्टल के ऊपर, ठीक है। अगर उसमें आपका अनएलिजिबल दिखाता है या फिर आपका जो भी कैंडिडेट के लिए प्रॉब्लम दिखाता है, ठीक है, पहली चीज़ तो ये है कि जो बच्चे एलिजिबल है वही भरे, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि अपना ध्यान से फॉर्म भर सकते हो। उसके बाद आपका क्या है कि अगर आप नॉट एलिजिबल हो, अगर आपने फॉर्म भर दिया तो आपके पैसे रिफंड नहीं होंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखना। जो एलिजिबल है सिर्फ वही फॉर्म भरना, ठीक है। उसके बाद बात करते आगे की जो आपका रिजल्ट है वो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव रिक्वायरमेंट्स के ऊपर ही रहने वाला, यानी कि कोई भी स्टूडेंट जाके ये नहीं कह सकता कि हमें जल्दी से जल्दी रिजल्ट दो, ओके। इसके बाद बात करते आगे की अगर किसी बच्चे को एक सब्जेक्ट में रियर बाकी में इंप्रूवमेंट करना चाहता है तो ऐसा नहीं हो सकता, पहले उसको रीअपीयर क्लियर करनी पड़ेगी सारी, उसके बाद आप इंप्रूवमेंट कर सकते हो। और इंप्रूवमेंट आप बीएड को छोड़ के बाकी सभी कोर्सेज में कर सकते हो, किसी भी सेमेस्टर में आपको कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको क्या है कि जो भी आपका पीजी कोर्सेज में आपके चाहे फिफ्टी फाइव परसेंट से कम हो या फिर फिफ्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा नंबर हो तो आप इंप्रूवमेंट कर सकते हो। अब मेन बात आती है आपकी डेट की, किस तारीख से आपके फॉर्म भरे जाएंगे, किससे नहीं भरे जाएंगे। तो आज हो गई आपकी सोलह मई, आपके जो फॉर्म है वो पंद्रह मई से स्टार्ट हो गए थे और पाँच जून तक आपके फॉर्म है वो भरे जाएंगे, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि आज ही वीडियो क्यों डाली है, क्योंकि भाई क्या है कि एक दो दिन लगता है सिस्टम अपडेट होने में, ठीक है। नोटिस पहले आ चुका था, लेकिन अभी आप कल या परसों से या फिर 20 तारीख के अराउंड अपना फॉर्म भरना, ताकि भाई कोई भी सिस्टम में अपडेट होना है वो हो जाएगा टाइम से, उसके बाद आप आराम से अपना फॉर्म है वो भर सकते हो, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं कि आपका जो सिलेबस रहने वाला वो आपका 2001 के अकॉर्डिंग रहने वाला है। उससे बाद का जो नया सिलेबस अपडेट होगा वो आपका कंसिडर नहीं किया जाएगा, 2001 वाले कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। बाकी इसके नंबर है, कई बार क्या होता है कि सिलेबस चेंज होता है, टॉपिक चेंज हो जाते हैं, तो इस चीज़ में क्या है कि आपका जो एग्जामिनेशन कमेटी है वो आपकी डिसाइड करेगी कि कहाँ पर आपके नंबर काट रहे हैं और कहाँ पे आपके नंबर नहीं काट रहे हैं, ठीक है। बाकी आपको अगर डिस्प्यूट वगैरह है तो वो आपकी जो कमेटी है उसके सामने ही रख सकते हो। बाकी मुश्किल है कि आपके जो है चेंज किया जाए सिलेबस, मोस्टली 2001 वाला ही आएगा, ठीक है। इसके बाद आपका अगर कोई भी रजिस्टर ईयर है, मान लो कि आपका पुराना रजिस्टर ईयर है या फिर नया रजिस्टर ईयर है, यानी कि आपका एडमिशन पुराना है या फिर नया, ठीक है, 2002 3 4 का है या फिर आपका 2016 17 18 का है, तो आपको 2001 के अकॉर्डिंग ही अपना जो है सिलेबस करना है, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही था, तो आपको समझ में आ गया होगा किस टाइप से आपके mercy chance होते हैं, mercy chance क्या होता है, ठीक है। इसके बाद इनकी फीस क्या रहती है पर सेमेस्टर की, इसके साथ साथ आपका जो सिलेबस है 2001 के अकॉर्डिंग आने वाला है, और आपकी जो डेट है वो है आपकी 15 मई से स्टार्ट होकर 5 जून तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। mdu स्टूडेंट पोर्टल के ऊपर फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। अगर आप गलत फॉर्म भरते हो तो खुद जिम्मेवार हो, ओके। अगर इससे अलग mercy chance का कोई भी और डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप का नया ग्रुप लिंक है, तो आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। सो मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए राम राम।